पहला क्वेश्चन है आपका, agent which may be useful for treating hyperthyroidism include all of the following except. Question आपसे यहाँ पर यह पूछ रहा है कि जो नीचे आपके चार ऑप्शन हैं इसमें से कोई एक ऐसी ड्रग है जिसको कि हम हाइपरथायरॉयडिज्म को ट्रीट करने के लिए यूज नहीं करते हैं। ठीक है, आपको वो ऑप्शन टिक करना है। तो आपका पहला ऑप्शन है प्रोपाइल थायोयूरोसिल, दूसरा ऑप्शन है कॉर्टिकोस्टेरॉइड, तीसरा ऑप्शन है Lugol's solution of potassium iodide और चौथा ऑप्शन है ब्रोमोक्रिप्टिन। तो हमारी जो प्रोपाइल थायोयूरेसिल है, कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स हैं और Lugol's solution of potassium iodide है, ये सारी ड्रग्स हाइपरथायरॉयडिज्म को ट्रीट करने के लिए यूज की जाती हैं। ठीक है, तो हमारा करेक्ट ऑप्शन है यहाँ पर ब्रोमोक्रिप्टिन। तो अब बात आती है कि आखिर ब्रोमोक्रिप्टिन किस चीज़ के ट्रीटमेंट के लिए यूज करते हैं। ठीक है, तो ब्रोमोक्रिप्टिन जो होती है इसको हम यूज करते हैं in the case of hyperprolactinemia. जो प्रोलैक्टिन का सेक्रीशन होता है जब वो बढ़ जाता है तो उसको सप्रेस करने के लिए हम यूज करते हैं ब्रोमोक्रिप्टिन। और हम ब्रोमोक्रिप्टिन को इनफर्टिलिटी के केस में भी यूज करते हैं, जहां पर गोनेडोट्रोपिन जो हमारे हार्मोन्स होते हैं जब उनका सेक्रीशन कम होता है तो उसको इंक्रीज करने के लिए, इन्हेंस करने के लिए ब्रोमोक्रिप्टिन का यूज करते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारा GnRH, that means gonadotropin releasing hormones analogues are available for use in treating prostatic cancer, other use of GnRH is. आपको यहाँ पर दूसरा यूज बताना है कि गोनेडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन्स जो होते हैं हमारे, उनका दूसरा यूज क्या होता है। एक तो यूज इन्होंने बता दिया कि ट्रीटिंग प्रोस्थेटिक कैंसर, ठीक है। अब आपको इन ऑप्शन में से सेलेक्ट करना है कि उसके अदर यूज क्या होते हैं। ठीक है, पहला ऑप्शन है आपका ट्रीटमेंट ऑफ फीमेल इनफर्टिलिटी, दूसरा ऑप्शन है treatment of central precocious puberty, तीसरा ऑप्शन है फीमेल एंड मेल कॉन्ट्रासेप्शन और चौथा ऑप्शन है ऑल ऑफ द अबव। तो आपका करेक्ट ऑप्शन है डी, जो कि है ऑल ऑफ द अबव। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारा thiocyanate toxicity is a potential adverse effect associated with. आपको यहाँ पर यह बताना है कि किस ड्रग के द्वारा थायोसाइनेट टॉक्सिसिटी कॉज की जाती है। पहला ऑप्शन है आपका एमरीनोन, दूसरा ऑप्शन है नाइट्रोग्लिसरीन, तीसरा ऑप्शन है नाइट्रोप्रुसाइड और चौथा ऑप्शन है मिलरीनोन। तो आपका करेक्ट ऑप्शन है यहाँ पर सी, जो कि है नाइट्रोप्रुसाइड। ठीक है, अगला क्वेश्चन है आपका a substance which decrease or inhibit the metabolism of benzodiazepine metabolize to active metabolites in the liver is. Question आपसे यहाँ पर यह कह रहा है कि आपको इन चार ऑप्शन में से एक ऐसी ड्रग का नाम बताना है जो इनहिबिट या डिक्रीज करती हो मेटाबॉलिज्म ऑफ बेंजोडाइजेपिन। जो हमारे बेंजोडाइजेपिन्स होते हैं जैसे कि डायजेपाम, क्लोनाजेपाम, लोराजेपाम, इन सब की मेटाबॉलिज्म को कौन सी ड्रग डिक्रीज करती है या इनहिबिट करती है इन द लीवर। तो आपके ऑप्शन है रेमिटिडीन, दूसरा ऑप्शन है सिमेटिडीन, तीसरा ऑप्शन है रिफाम्पिन और चौथा ऑप्शन है कार्बामेजिपिन। तो आपका करेक्ट ऑप्शन है यहाँ पर सिमेटिडीन। ठीक है, सिमेटिडीन ऐसी ड्रग है जो बेंजोडाइजेपिन की मेटाबॉलिज्म को डिक्रीज करेगी या तो प्रिवेंट करेगी। ठीक है।
अगला क्वेश्चन है हमारा, endocrine effect of chlorpromazine include all of the following except. आपको यहाँ पर यह बताना है जो हमारी ड्रग क्लोरप्रोमाजीन होती है, जो कि फिनोथियाजीन डेरिवेटिव क्लास की ड्रग है और ये यूज की जाती है as a tranquilizer, as a anti emetic drug, ठीक है, या हिप्नोटिक सेडेटिव के केस में भी इसको हम यूज करते हैं। तो आपको यहाँ पर यह बताना है कि क्लोरप्रोमाजीन यहाँ पर कौन सा इंडोक्राइन इफेक्ट नहीं प्रोड्यूस करती है, ठीक है। आपके यहाँ पर चार ऑप्शन है, उसमें से आपको बताना है कि कौन सा ऑप्शन यहाँ पर क्लोरप्रोमाजीन के इंडोक्राइन इफेक्ट से रिलेटेड नहीं है, ठीक है। तो पहला ऑप्शन है आपका डिक्रीज इन एड्रीनोकार्टिकोट्रोपिन्स, दूसरा ऑप्शन है डिक्रीज इन गोनेडोट्रोपिन, तीसरा ऑप्शन है decrease in release of pituitary growth hormones और चौथा ऑप्शन है decrease in thyroid hormone production. तो आपका करेक्ट ऑप्शन है decrease in thyroid hormone production, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा, the neurotransmitter through which benzodiazepine exerts their action. आपको यहाँ पर यह बताना है कि कौन से न्यूरोट्रांसमीटर के द्वारा बेंजोडाइजेपिन जो हमारे होते हैं, डायजेपाम, क्लोनाजेपाम, लोराजेपाम, ये सारे अपना एक्शन प्रोड्यूस करते हैं, वो कौन सा न्यूरोट्रांसमीटर है आपका। पहला ऑप्शन है आपका नॉर एपिनेफ्रिन, दूसरा ऑप्शन है एपिनेफ्रिन, तीसरा ऑप्शन है डोपामिन और चौथा ऑप्शन है GABA, that means gamma amino butyric acid. तो आपका करेक्ट ऑप्शन है यहाँ पर डी, जो कि है गामा अमीनो ब्यूटेरिक एसिड। जो बेंजोडाइजेपिन क्लास की ड्रग्स होती हैं वो न्यूरोट्रांसमीटर जो हमारा है गाबा, इसको इन्हेंस करके अपना एक्शन प्रोड्यूस करती हैं। दोस्तों यहाँ पर गाबा से रिलेटेड एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है कि गाबा किस तरह का न्यूरोट्रांसमीटर है, ठीक है। तो जो गाबा होता है हमारा गामा अमीनो ब्यूटेरिक एसिड, ये एक तरह का इनहिबिटरी न्यूरोट्रांसमीटर होता है। अगला क्वेश्चन है आपका, the cyclic anti depressant which selectively block serotonin reuptake is. आपसे यहाँ पर क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि कौन सी हमारी साइक्लिक एंटी डिप्रेसेंट क्लास की ड्रग है जो कि सेलेक्टिवली ब्लॉक करती हो सीरोटोनिन रीअपटेक को, ठीक है। सीरोटोनिन रीअपटेक को इनहिबिट करके वो अपना एंटी डिप्रेसेंट एक्शन प्रोड्यूस करती है। तो पहला ऑप्शन है आपका इम्पेरामिन, दूसरा ऑप्शन है डॉक्सेपिन, तीसरा ऑप्शन है एमोक्सापिन, चौथा ऑप्शन है आपका फ्लूऑक्सेटिन और पांचवा ऑप्शन है मेप्रोटिलिन। तो आपका करेक्ट ऑप्शन है डी, जो कि है फ्लूऑक्सेटिन, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका, fluoxetine is FDA approved to treat. आपको यहाँ पर यह बताना है कि जो हमारी फ्लूऑक्सेटिन है, जिसके बारे में हमने अभी पिछले क्वेश्चन में डिस्कस किया, तो आपको यहाँ पर यह बताना है कि एफडीए ने इसको किस डिजीज को ट्रीट करने के लिए अप्रूव किया है, ठीक है। तो आपका पहला ऑप्शन है साइजोफीनिया, दूसरा ऑप्शन है मैनिया, तीसरा ऑप्शन है एंजाइटी और चौथा ऑप्शन है डिप्रेशन। तो आपका करेक्ट ऑप्शन है डी, जो कि है डिप्रेशन, ठीक है। और एफडीए क्या है? एफडीए का मतलब है फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा, biotransformation of the drug is to render them.
आपको यहाँ पर यह बताना है कि जो बायो ट्रांसफॉर्मेशन की प्रोसेस होती है, जो कि हमारे फार्माकोकाइनेटिक का तीसरा स्टेप है, ठीक है। फार्माकोकाइनेटिक के चार स्टेप होते हैं, एक absorption, distribution, metabolism and excretion. तो जो मेटाबॉलिज्म या बायो ट्रांसफॉर्मेशन वाला स्टेप होता है उसका ड्रग पे क्या इफेक्ट पड़ता है, ठीक है। पहला ऑप्शन है आपका वो लेस आयोनाइज्ड हो जाती है, दूसरा ऑप्शन है वो मोर फार्माकोलॉजिकल एक्टिव होती है, तीसरा ऑप्शन है मोर लिपिड सॉल्युबल हो जाती है और चौथा ऑप्शन है लेस लिपिड सॉल्युबल हो जाती है। तो आपको बता दूं कि जो बायो ट्रांसफॉर्मेशन की प्रोसेस होती है वो केवल इसीलिए ही होती है कि जो हमारी लिपिड सॉल्युबल ड्रग हैं उनको हम वाटर सॉल्युबल में कन्वर्ट करें, ठीक है, जिससे कि उनका इजीली एक्सक्रीशन हो सके। तो आपका करेक्ट ऑप्शन है यहाँ पर डी, जो कि है लेस लिपिड सॉल्युबल। अगला क्वेश्चन है आपका intravenous injections are more suitable for oily solutions. दोस्तों ये बहुत ही इजी क्वेश्चन है आपका, आपको यहाँ पर सिर्फ ये बताना है कि जो स्टेटमेंट कह रहा है ये सही है या गलत है, ठीक है। तो आपका स्टेटमेंट है इंट्रावेनस इंजेक्शंस जो होते हैं क्या वो ज़्यादा सुटेबल होते हैं फॉर ऑयली सॉल्यूशंस, तो ये स्टेटमेंट आपका गलत है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका stimulation of liver microsomal enzyme can. आपको यहाँ पर यह बताना है कि जो हमारे माइक्रोसोमल एंजाइम होते हैं जो कि लीवर के अंदर पाए जाते हैं, ये एक तरह के हमारे मेटाबोलाइजिंग एंजाइम्स होते हैं। तो अगर इनको हम स्टिमुलेट कर दें तो इसका क्या इफेक्ट पड़ेगा। पहला ऑप्शन है आपका require the dose increase of some drug, दूसरा ऑप्शन है require the dose decrease of some drug, तीसरा ऑप्शन है prolong the duration of the action of a drug, चौथा ऑप्शन है आपका intensify the unwanted reaction of a drug. तो आपका करेक्ट ऑप्शन है ए। देखिए अगर लीवर माइक्रोसोमल एंजाइम को स्टिमुलेट कर देंगे तो जो ड्रग होगी हमारी वो ज़्यादा जल्दी मेटाबोलाइज्ड हो जाएगी, जब ज़्यादा जल्दी मेटाबॉलिज्म होगी उसकी तो उसका एक्सक्रीशन भी बहुत जल्दी हो जाएगा, ठीक है। तो उस ड्रग की हमें जो डोज होगी वो ज़्यादा रिक्वायर होगी। अगला क्वेश्चन है हमारा व्हाट इज कॉन्जुगेशन। आपको यहाँ पर यह बताना है कि कॉन्जुगेशन प्रोसेस क्या होती है, ठीक है। तो देखिए कॉन्जुगेशन के बारे में हम आपको बताएंगे, लेकिन ऑप्शन आपको ही चूज करना होगा कि कौन सा करेक्ट ऑप्शन है, ठीक है। चीट मत करना, वीडियो को पॉज करना और ऑप्शन खुद सेलेक्ट करना, ठीक है। तो देखिए आप जब फार्माकोकाइनेटिक की स्टडी कर रहे थे तो उसमें आपको बताया गया होगा कि जो ड्रग होती है हमारी उसकी metabolism by means of two reactions होती है। एक होती है हमारी फेज फर्स्ट रिएक्शन जिसको हम बोलते हैं नॉन सिंथेटिक रिएक्शन, और दूसरी होती है फेज सेकंड रिएक्शन जिसको हम बोलते हैं सिंथेटिक रिएक्शन या कॉन्जुगेशन। और यहाँ पर आपसे उसी कॉन्जुगेशन प्रोसेस के बारे में पूछा जा रहा है, ठीक है। तो उसमें क्या होता था, जो हमारी ड्रग होती थी वो हमारे बॉडी के इंडोजीनियस सब्सटेंस जो होते थे उनके साथ कॉन्जुगेट करती थी और फिर इजीली एक्सक्रीट आउट हो जाती थी हमारी बॉडी से, ठीक है। तो उसमें से हमारे थे सल्फेट कॉन्जुगेशन, ग्लूकोरोनाइड कॉन्जुगेशन, ठीक है। तो ये बहुत सारे हमारे इंडोजीनियस सब्सटेंस होते हैं, उनके साथ जो ड्रग होती है वो बाइंड करती है, कॉन्जुगेट करती है और बॉडी से इजीली एक्सक्रीट हो जाती है, ठीक है। तो अब आप ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपका करेक्ट ऑप्शन है सी, जो कि है coupling of a drug with an endogenous substrate, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है हमारा, an agonist is a substance that. आपको यहाँ पर यह बताना है कि एगोनिस्ट क्या होते हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये क्वेश्चन आपका इंटरव्यू पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए आपको कॉन्सेप्ट समझना होगा कि एगोनिस्ट और एंटागोनिस्ट क्या होते हैं। कई क्वेश्चंस आप केवल इसी कॉन्सेप्ट के बेस पे सॉल्व कर सकते हैं। तो देखिए आपकी दो चीज़ें होती हैं, एक होती है इंट्रिंसिक एक्टिविटी और एक होती है एफिनिटी, ठीक है। तो ड्रग की रिसेप्टर के साथ जो बाइंडिंग कैपेसिटी होती है वो होती है एफिनिटी, और जो ड्रग अपना कोई एक्शन प्रोड्यूस करती है, फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट प्रोड्यूस करती है, उसको हम बोलते हैं इंट्रिंसिक एक्टिविटी। तो एगोनिस्ट हमारे वो होते हैं जिनके अंदर ये दोनों चीज़ें होती हैं, दैट मीन्स वो एफिनिटी भी रखती है और इंट्रिंसिक एक्टिविटी भी रखती है, वो कहलाते हैं हमारे एगोनिस्ट। और एंटागोनिस्ट वो होते हैं जो कोई इंट्रिंसिक एक्टिविटी नहीं रखते हैं, दैट मीन्स वो कोई फार्माकोलॉजिकल एक्शन तो नहीं प्रोड्यूस करेंगे, लेकिन वो रिसेप्टर के साथ बाइंड होने की कैपेसिटी रखते हैं, दैट मीन्स एफिनिटी रखते हैं। तो एगोनिस्ट हमारे वो होंगे जिनके अंदर इंट्रिंसिक एक्टिविटी और एफिनिटी दोनों होगी, और एंटागोनिस्ट हमारे वो होंगे जिनके अंदर केवल और केवल एफिनिटी पाई जाएगी। तो आइए अब देख लेते हैं कि एगोनिस्ट कौन से हैं हमारा। पहला ऑप्शन है आपका interact with the receptor without producing any effect, तो ये नहीं होगा, वो इफेक्ट प्रोड्यूस करेगा। दूसरा ऑप्शन है आपका interact with the receptor and initiate change in a cell function producing various effect, तो यही आपका करेक्ट ऑप्शन है, ठीक है, क्योंकि वो रिसेप्टर के साथ बाइंड भी करेगा और अपना फार्माकोलॉजिकल एक्शन भी प्रोड्यूस करेगा, यही होता है हमारा एगोनिस्ट। अगला क्वेश्चन है आपका, if an agonist can produce sub maximal effects and has moderate efficacy. देखिए क्वेश्चन तुरंत चेंज हो गया। क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है आपसे कि ऐसा एगोनिस्ट है जो कि सब मैक्सिमल इफेक्ट दे रहा है और मॉडरेट एफिकेसी रख रहा है, तो उसे हम क्या कहेंगे, ठीक है। पहला ऑप्शन है आपका पार्शियल एगोनिस्ट, दूसरा ऑप्शन है एंटागोनिस्ट, तीसरा ऑप्शन है फुल एगोनिस्ट और चौथा ऑप्शन है ओनली एगोनिस्ट। तो आपका करेक्ट ऑप्शन है ए, जो कि है पार्शियल एगोनिस्ट। अगला क्वेश्चन है आपका, competitive antagonist is a substance that. देखिए अभी हमने डिस्कस किया था कि एगोनिस्ट और एंटागोनिस्ट क्या होते हैं, यहां पर आपसे पूछा गया है पर्टिकुलर कंपटिटिव एंटागोनिस्ट क्या होते हैं, ठीक है। तो पहला ऑप्शन है आपका interact with the receptor and produce sub maximal effect. देखिए हमने पहले ही बताया था कि जो एंटागोनिस्ट होते हैं वो कोई भी फार्माकोलॉजिकल एक्शन नहीं रखते हैं, तो पहला ऑप्शन आपका गलत है। दूसरा ऑप्शन है bind to the same receptor site and progressively inhibit the agonist response. जी हाँ, यही करेक्ट ऑप्शन है आपका। जो कंपटिटिव एंटागोनिस्ट होते हैं वो बाइंड करते हैं सेम रिसेप्टर साइट पे और एगोनिस्ट के रिस्पॉन्स को इनहिबिट करते हैं, ये कहलाते हैं हमारे कंपटिटिव एंटागोनिस्ट। देखिए फिर से समझिए कि यहाँ पर क्या होता है, जो कंपटिटिव एंटागोनिस्ट होते हैं हमारे वो कंपटीशन करते हैं किसके साथ, एगोनिस्ट के साथ, ठीक है, और किसके लिए, रिसेप्टर से बाइंड होने के लिए। अब जो हमारा एंटागोनिस्ट होता है उसकी बाइंडिंग कैपेसिटी जो होगी अगर एगोनिस्ट से ज़्यादा है तो वो उस रिसेप्टर के साथ बाइंड हो जाएगा, जिससे क्या होगा, एगोनिस्ट जो होगा वो बाइंड नहीं हो पाएगा क्योंकि वहां पर एंटागोनिस्ट बाइंड हो गया है, ठीक है, तो वो अपना इफेक्ट नहीं प्रोड्यूस कर पाएगा। दैट मीन्स यहां पर एंटागोनिस्ट ने डायरेक्ट रिसेप्टर साइट से बाइंड होके एगोनिस्ट को बाइंड होने नहीं दिया, जिससे एगोनिस्ट का कोई इफेक्ट नहीं होगा। ठीक है, तो एक तरह से अगर हम कहें तो एंटागोनिस्ट ने एगोनिस्ट की जो एक्टिविटी थी उसको इनहिबिट कर दिया। ठीक है दोस्तों, हमें पता है कि आपको एगोनिस्ट, एंटागोनिस्ट और ये सारी चीज़ें आती हैं, लेकिन बहुत सारे लोग कंफ्यूज बहुत ज़्यादा होते हैं। ठीक है, तो उनके कॉन्सेप्ट को क्लियर करने के लिए हम यहाँ पर ये क्वेश्चन आपको करवा रहे हैं कि आखिर एगोनिस्ट क्या होता है, एंटागोनिस्ट क्या होता है, पार्शियल एगोनिस्ट क्या होता है। तो इनको समझने के साथ साथ अगर आप क्वेश्चन भी सॉल्व कर लेते हैं तो वो चीज़ें आपकी एकदम क्लियर हो जाती हैं। ठीक है, देखिए एक अगला question, the substance binding to one receptor subtypes as an agonist and to another as an antagonist is called. देखिए यहाँ पर एक ऐसा सब्सटेंस है जो एक रिसेप्टर के साथ बाइंड हो रहा है और वहां पर एगोनिस्ट एक्शन दे रहा है, और अगर दूसरे साइड पे बाइंड हो रहा है तो वो एंटागोनिस्ट एक्शन दे रहा है, तो उसे हम क्या कहेंगे? पहला ऑप्शन है आपका कंपिटेटिव एंटागोनिस्ट, दूसरा ऑप्शन है इरिवर्सिबल एंटागोनिस्ट और तीसरा ऑप्शन है एगोनिस्ट एंटागोनिस्ट और चौथा ऑप्शन है पार्शियल एगोनिस्ट। तो आपका करेक्ट ऑप्शन है सी, जो कि है एगोनिस्ट एंटागोनिस्ट। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारा, irreversible interaction of an antagonist with a receptor is due to. आपको यहां पर यह बताना है जो इरिवर्सिबल इंटरेक्शन होती है एंटागोनिस्ट की, ठीक है, वो रिसेप्टर के साथ किस बॉन्डिंग के कारण होती है। ठीक है, पहला ऑप्शन है आपका आयनिक बॉन्ड, दूसरा ऑप्शन है हाइड्रोजन बॉन्ड, तीसरा ऑप्शन है कोवैलेंट बॉन्ड और चौथा ऑप्शन है ऑल। तो आपका करेक्ट ऑप्शन है सी, जो कि है कोवैलेंट बॉन्ड। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसे प्लीज भूलना मत। ठीक है, अगला क्वेश्चन है आपका, tick the second messenger of G protein couple receptor. आपको यहाँ पर ऐसा ऑप्शन टिक करना है जो कि सेकेंड मैसेंजर की तरह काम करता है for the G protein couple receptor. तो पहला ऑप्शन है आपका एडेनाइल साइक्लेज, दूसरा ऑप्शन है सोडियम आयन, तीसरा ऑप्शन है फास्फोलाइपेज सी और चौथा ऑप्शन है सी ए एम पी। तो आपका करेक्ट ऑप्शन है डी, जो कि है सी ए एम पी। ठीक है, ये सेकेंड मैसेंजर होता है for the G protein couple receptor. और जो फर्स्ट मैसेंजर होता है वो क्या होता है? जो ड्रग होती है हमारी, itself is the first messenger. जो ड्रग होती है वो फर्स्ट मैसेंजर की तरह स्वयं काम करती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है आपका, what term is used to describe a more gradual decrease in responsiveness to a drug taking days और अ वीक टू डेवलप। आपको यहाँ पर यह बताना है कि कोई ड्रग है जिसको हम यूज़ कर रहे हैं और उसके रिस्पॉन्स में लगातार कमी आ रही है। ठीक है, जैसे पहले वो इफेक्ट करती थी छः घंटे, लेकिन जब उसको हम दो चार दिन यूज़ कर लेते हैं तो उसके रिस्पॉन्स में अचानक गिरावट आने लगती है। ठीक है, दैट मीन्स उसका रिस्पॉन्स जो होता है वो कम होने लगता है। ये दो चार दिन के बाद भी हो सकता है या एक दो हफ्ते लगातार अगर हम ड्रग को यूज़ कर रहे हैं तब भी ये रिस्पॉन्स देखने को मिल सकता है। ठीक है, तो उसके लिए कौन सी टर्मिनोलॉजी हम यूज़ करते हैं, तो वो कौन सा इफेक्ट कहलाता है हमारा। ठीक है, जो उसके रिस्पॉन्स में लगातार कमी आ रही है दो चार दिन के बाद या एक सप्ताह के बाद, तो वो क्या कहलाता है? ध्यान से समझिएगा इस क्वेश्चन को। जो अगला क्वेश्चन है वहां पर सेम क्वेश्चन रहेगा, बस चेंज होगा, वहां पर आ जाएगा टेकिंग फ्यू मिनट्स। तो आपका पहला ऑप्शन है रिफ्रैक्टरीनेस, दूसरा ऑप्शन है क्यूमुलेटिव इफेक्ट और तीसरा ऑप्शन है टॉलरेंस, चौथा ऑप्शन है आपका टैकीफाइलेक्सिस।
तो आपका करेक्ट ऑप्शन है यहाँ पर सी, जो कि है टॉलरेंस। अगर हम किसी पर्टिकुलर ड्रग को दो चार दिन या सप्ताह तक यूज करते हैं तो उसके रिस्पॉन्स में जो कमी आती है, ठीक है, वो कहलाता है हमारा टॉलरेंस। लेकिन ध्यान रखना यहाँ पर डे की बात की गई है, वीक की बात की गई है, दैट मीन्स टॉलरेंस डेवलप होने में दो से तीन दिन लग सकते हैं या एक सप्ताह भी लग सकता है, ठीक है। दोस्तों हमारी हर एक स्लाइड की तरह ये क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क रहेगा। आपको यहाँ पर ये बताना है what term is used to describe a decrease in responsiveness to a drug which developed in a few minute. दोस्तों इसके पीछे वाले क्वेश्चन में हमने अभी बताया था आपको कि वहां पर जो टॉलरेंस डेवलप हो रहा था, जो रिस्पॉन्स में कमी आ रही थी, वो इन अ डेज और वीक का टाइम ले रही थी, ठीक है, कुछ सप्ताह में आ रही थी या दो चार दिन में आ रही थी, लेकिन यहाँ पर रिस्पॉन्स में कमी आ रही है कुछ ही मिनट में, तो उसे हम क्या कहेंगे? पहला ऑप्शन है आपका रिफ्रैक्टोरीनेस, दूसरा ऑप्शन है क्यूमुलेटिव इफेक्ट, तीसरा ऑप्शन है टॉलरेंस और चौथा ऑप्शन है टैकीफाइलेक्सिस। तो थोड़ा सा आसान कर देते हैं इसको आपके लिए। देखिए यहाँ पर टॉलरेंस तो होना नहीं है क्योंकि टॉलरेंस दो तीन दिन या एक सप्ताह लेता है डेवलप होने में। अब यहाँ पर जो फ्यू मिनट्स में डेवलप हो रहा है उसे हम क्या कहेंगे, आप इसका आंसर हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Please friends like and subscribe to my channel.